हेलो साथियों, मैं वेद प्रकाश आपके अपने यूट्यूब चैनल प्रकाश study में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम एक सॉरी तीस जनवरी तीस दिसंबर 2021 का सेकंड शिफ्ट का पेपर लेके आए हैं, जिसमें आज हम पढ़ेंगे साथियों मैथ। साथियों, मैथमेटिक्स के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं ctet के पेपर में सभी क्वेश्चनों को करेंगे। इससे पहले हम बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, हिंदी, संस्कृत और जितने भी सब्जेक्ट हैं सभी का वीडियो बना चुके हैं। आप डिस्क्रिप्शन में जाकर प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। हर एक डेट का हर एक सब्जेक्ट का अलग-अलग करके हमने प्लेलिस्ट डाल दिया है। डिस्क्रिप्शन में आप जाइए और वहाँ से देखिए। साथियों, अगर चैनल, चैनल पर पहली बार आए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक तथा शेयर कर दें और जितने भी आपके चाहने वाले दोस्त हैं वहाँ तक उन तक पहुँचा दें इस वीडियो को, जिससे सभी लोगों का फ़ायदा हो सके। आइए स्टार्ट करते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर इकतीस से। इसमें पूछा गया है, एक विषम भिन्न को निरूपित करने वाली स्थिति की पहचान कीजिए। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर इकतीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही इकतीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी सात केकों को पांच सदस्यों में समान रूप से विभाजित करना। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस। बत्तीस में पूछा है, निम्नलिखित में से किसका सत्य होना आवश्यक नहीं है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही बत्तीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी दो पूर्णांकों को घटाने के लिए हमें उनके संख्यात्मक मानों का अंतर ज्ञात करके उसमें बड़े संख्यात्मक मान वाले पूर्णांक का चिन्ह लगाना पड़ता है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस। तैंतीस में पूछा गया है, सवाल दे रखा है दो सही एक बट्टे दो डिवाइड एक सही तीन बट्टे पाँच, इसे सॉल्व करना है। इसका नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों तैंतीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी एक से नौ बट्टे सोलह अधिक है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस। चौंतीस में पूछा गया है, निम्न गुणनफलों में से किस से प्राकृतिक संख्याएं प्राप्त होती हैं। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही चौंतीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी थ्री इंटू फाइव बट्टे फिफ्टीन। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस। सैंतीस में पूछा है पाँच दशमलव जीरो तीन पाँच के संगत मिश्रित भिन्न है। साथ ही इसे सॉल्व करने पर नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही पैंतीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी पाँच सही सात बट्टे दो सौ।
आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस। छत्तीस में पूछा है त्रिभुज एबीसी में ए बी बराबर ए सी है तथा भुजा ए बी को डी तक इस प्रकार बढ़ाया गया है कि त्रिभुज सी बी डी बराबर 150 डिग्री है, तब कोण बी ए सी बराबर है। नीचे चार ऑप्शन लिखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों छत्तीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी 120 डिग्री। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतीस, एक सौ सॉरी एक सौ क्वेश्चन नंबर सैंतीस, सैंतीस में पूछा है किसी त्रिभुज एबीसी की भुजा बीसी पर डी एक बिंदु इस प्रकार है कि एडी लंबवत बीसी और B D equal to D C है, तब नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों सैंतीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी कोण A B D equal to कोण A C D S A S द्वारा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस। अड़तीस में पूछा है एक कागज पर सिमी सेंटी सिमी रेखाएं एल एम और एन इस प्रकार खींची खींची गई हैं कि फर्स्ट कहता है एल एम पर लंबवत है और एन एम पर लंबवत है, तब नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही अड़तीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी एल और एन समांतर हैं। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उनतालीस। उनतालीस में पूछा है किसी भी त्रिभुज के लिए सममित रेखाओं की संभावित अधिकतम संख्या है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही उनतालीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, यानी थ्री। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस। चालीस में पूछा है बाबूराज एक कागज की कागज की सीट पर दो रेखा खंड ए बी और पी क्यू खींचता है, यदि ये दोनों रेखा खंड दोनों ओर कितना भी विस्तृत करने पर कभी भी परस्पर नहीं मिलते हैं, तो ए बी और पी क्यू निम्न दो के भाग हैं। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों चालीस का correct answer option number second सही हो जाएगा, यानी समांतर रेखाएं। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस। इकतालीस में पूछा है किसी आयताकार खेत की लंबाई और चौड़ाई के में अनुपात दे रखा है दस अनुपात तीन है, खेत के चारों ओर बारह रुपये प्रति मीटर की दर से वाड़ लगाने की लागत छः हजार दो सौ चालीस रुपये है, खेत का क्षेत्रफल मीटर स्क्वायर में होगा। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही इकतालीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी बारह हजार।
आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस। बयालीस में पूछा है, मान लीजिए कि एस और एस डैश दो समांतर ऊंचाइयों के बेलन हैं, यदि एस का व्यास एस डैश के व्यास का दोगुना है तो एस का चक वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर बयालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही बयालीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी एस डैश के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का दोगुना है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तैतालीस। तैतालीस में पूछा है, सोबिन के पास दो समकोण त्रिभुज हैं जिनमें से प्रत्येक का क्षेत्रफल छह मीटर स्क्वायर और कर्ण पाँच सेंटीमीटर है। भुजाओं की लंबाइयां पूर्ण संख्याओं में हैं। वह इन्हें इस प्रकार व्यवस्थित करता है कि उनके कर्ण संपाती हों तथा परिणामी आकृति एक आयत बने, तब इस आयत का परिमाप है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों तैंतालीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी चौदह सेंटीमीटर। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस। चौवालीस में पूछा है, दो पासों को फेंका जाता है तथा उन पर आई संख्याओं को जोड़ा जाता है। यदि यह ज्ञात है कि आई हुई ये दोनों संख्याएं भिन्न भिन्न हैं तो इसकी क्या प्रायिकता है कि प्राप्त योग बारह है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। चौवालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों चौवालीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी जीरो आंसर आएगा इसमें। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतालीस। पैंतालीस में पूछा है, निम्न आंकड़ों पर विचार कीजिए। आंकड़ा दे रखा है नौ सात इकतीस छब्बीस सत्तावन अड़तालीस बीस और पाँच सात। जांच करने पर पाया गया कि एक प्रेक्षण अड़तासी अड़तालीस गलत था तथा उसे चौरासी से बदल दिया गया, तब खालिस्तान का के मान वही रहेंगे। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही पैंतालीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी बहुलक और माध्यक। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छियालीस। छियालीस में पूछा है, यदि दो कोष्टक में दे रखा है y plus पाँच इक्वल टू माइनस के थ्री टू माइनस वाई है तो थ्री वाई प्लस एट बट्टे दो का मान क्या होगा। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छियालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही छियालीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी अट्ठाईस। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस। सैंतालीस में पूछा है, इसमें पूछा गया है यदि x minus Y बराबर पाँच दे रखा है और x square plus y square equal to दे रखा है तिरपन तथा एक्स और वाई धनात्मक हैं तो x square minus y square का मान क्या है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों सैंतालीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी पैंतालीस। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस। अड़तालीस में पूछा है यदि दो वाई माइनस के थ्री एक्स प्लस के टू जेड और दूसरे क्वेश्चन में रखा है दो वाई माइनस के थ्री एक्स माइनस के two z equal to four y square plus के ए एक्स वाई प्लस के नौ एक्स स्क्वायर माइनस के फोर जेड स्क्वायर है तो ए का मान क्या है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। अड़तालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही अड़तालीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी माइनस के बारह। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उनचास। उनचास में पूछा है कोई दुकानदार सौ बल्ब यानी दस रुपये प्रति बल्ब की दर से खरीदता है, उसने उस सभी बल्बों को बेचकर 25 परसेंट लाभ अर्जित किया। 25 परसेंट लाभ अर्जित करने का निर्णय लिया, यह परिकल्पना करते हुए सभी बल्ब बिक जाएंगे, परंतु उसने देखा कि इनमें से 10 बल्ब खराब हैं जिन्हें बेचा नहीं जा सकता। उसने शेष बल्बों को चौदह रुपये प्रति बल्ब की दर से बेच दिया। तब उसे नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर उनचास का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही उनचास का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी प्रत्याशित धनराशि से दस रुपये अधिक प्राप्त हुए। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पचास। पचास में पूछा गया है एक्स, दूसरे क्वेश्चन में रखा है z minus x minus y कोष्टक बंद plus y z minus y minus x कोष्टक बंद माइनस जेड फिर कोष्टक x plus y plus z बराबर है। नीचे ये समीकरण दे रखे हैं, इनमें से करेक्ट आंसर आपको बताना है, इनमें से सही आंसर क्या होगा। साथ ही इसे सॉल्व करने पर इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी माइनस के एक्स स्क्वायर माइनस के टू एक्स वाई माइनस के जेड स्क्वायर माइनस के वाई स्क्वायर। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यावन। इक्यावन में पूछा है एक शिक्षक ने विद्यार्थियों से रामानुजन संख्या को दो घन संख्याओं के योग के रूप में व्यक्त करने के लिए विभिन्न तरीकों को ज्ञात करने के लिए कहा। यह कार्य शिक्षक के प्रयास को दर्शाता है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों इक्यावन का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी विद्यार्थियों में सृजनात्मक चिंतन को बढ़ाना। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बावन। बावन में पूछा है निम्नलिखित प्रश्नों की तुलना कीजिए। ये कहता है यदि थ्री यू यूएस डॉलर का मान 180 भारतीय रुपयों के बराबर है तो कितने भारतीय रुपए 21 यूएस डॉलर के बराबर होंगे? बी कहता है यह एक वृत्ताकार पथ पर जोया और रजनी एक बराबर गति से भाग रहे हैं। जोया ने पहले भागना शुरू किया और उसके उसके जब नौ चक्कर हो गए थे तब रजनी के तीन चक्कर हुए थे। जब तक रजनी के पंद्रह चक्कर होंगे तब तक जोया के कितने चक्कर पूरे हो जाएंगे? निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर बावन का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों बावन का करेक्ट आंसर ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, यानी ए प्रश्न समान पात पर आधारित है, बी के लिए योग और व्यवकलन के ज्ञान की आवश्यकता है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तिरपन। तिरपन में पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा गणितीय रूप से प्रतिभाशाली विद्यार्थियों का गुण है? ये कहता है पैटर्न का पता लगाने और गणितीय अवधारणाओं के बीच संबंध बनाने में सक्षम। बी कहता है विश्लेषण करने, तर्क करने और सामान्यीकरण करने की क्षमता दिखाते हैं। सी कहता है औपचारिक कलन विधियों का उपयोग करते हुए पुस्तक में दिए गए सभी अभ्यास कार्य को हल करते हैं। डी कहता है गणितीय समस्याओं और पहेलियों को सुलझाने में आनंदित होते हैं। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर तिरपन का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों तिरपन का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, जिसमें ए बी और डी ऑप्शन सही होंगे। इसमें A B option number D इसमें करेक्ट होगा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौवन। चौवन में पूछा है योगात्मक संकलनात्मक मूल्यांकन के लिए निम्न में से कौन सा लक्षण है? ये कहता है एक निर्देशात्मक इकाइयों के अंत में छात्रों के अधिगम का मूल्यांकन करना। बी कहता है छात्रों को उनके प्रदर्शन के स्तर को दर्शाने के लिए प्रतिशत या किसी अन्य रूप में ग्रेड देना। सी कहता है शिक्षण और अधिगम की गतिविधियों को सुधारने के लिए अधिगम की प्रक्रिया के दौरान उपयोग किया जा सकता है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चौवन का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों चौवन का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, इसमें ए और बी ऑप्शन सही हो गया। ए ऑप्शन और ऑप्शन नंबर बी इसमें करेक्ट होगा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पचपन। पचपन में पूछा है आंकड़ों का प्रबंधन का विषय पढ़ाने के लिए कक्षा सात के अध्यापक श्री जसवंत ने सर्वेक्षण आधारित परियोजना दी, जिसका शीर्षक बाजार और गणित है, अध्यापक का लक्ष्य है। नीचे चार ऑप्शन देखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पचपन का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों पचपन का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी गणित को छात्रों के दैनिक जीवन से जोड़ने और आंकड़ों के संग्रह के बारे में जानकारी देना। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छप्पन। छप्पन में पूछा है, गणित का कार्यविधिक ज्ञान कलन विधि को समझने और उसे प्रयोग में लाने पर आधारित है, परंतु गणित में लचीलेपन का संबंध है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छप्पन का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों छप्पन का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी एक से अधिक विधि द्वारा प्रश्न को हल करने की क्षमता। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तावन। सत्तावन में पूछा है, क्षेत्रमिति यानी मेंसुरेशन इकाई की दैनिक योजना में निम्नलिखित विशिष्ट उद्देश्य सम्मिलित है। विद्यार्थी गणित के अनुप्रयोगों को समझने में समर्थ हो जाएंगे, यह विशिष्ट उद्देश्य। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों सत्तावन का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी अनुप्रयुक्त है क्योंकि उद्देश्य अस्पष्ट और ठीक से परिभाषित नहीं है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठावन। अट्ठावन में पूछा गया है, शिक्षिका एक त्रुटि रहित सिक्के को 20 बार उछालती है तो उसे 8 बार चित्त और 12 बार पट मिलता है। इस स्थिति को ध्यान में रखते हुए विद्यार्थियों द्वारा दिए गए निम्नलिखित उत्तरों में से कौन सा उत्तर सही है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 59 का सॉरी 58 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 58 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी चित्त और पट आने की आदि आदि प्रायिकता का अर्थ यह नहीं है कि सिक्का उछालने पर भी उन्हें उन, हमें बिल्कुल 50% चित्त या पट ही मिले। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 59। 59 में पूछा है, एक शिक्षक ने देखा कि उसकी कक्षा का 11 वर्ष का छात्र विभिन्न प्रकार के चतुर्भुज को भिन्न वर्गों में वर्गीकृत कर सकता है, परंतु उसे उपपत-, उपपत्ति एक चतुर्भुज के अंतःकोणों का योग 360 डिग्री होता है को समझने में कठिनाई हो रही है। जीन पियाजे के ज्ञानात्मक परिकल्पना के अनुसार छात्र खाली स्थान में है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। 59 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 59 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था।
आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर साठ। साठ में पूछा है, बीजगणित पर एक इकाई के पूरा इकाई के पूरा होने के बाद एक शिक्षिका समस्या समाधान और विवेचन यानी तर्कणा कौशल पर विद्यार्थियों का आकलन करने के लिए एक रूब्रिक विकसित करने का निर्णय लेती है। निम्नलिखित में से कौन सा रूब्रिक कथन यानी रूब्रिक में सम्मिलित करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? ये कहता है समस्या को सुल सुलझाने से पहले समझाना। भी कहता है उत्तर सूची में से उत्तरों को जांचना और उसके अनुसार रणनीति विकसित करना। सी कहता है गणितीय कथनों को तार्किक प्रगति में निर्मित करना। और डी कहता है शब्दों, तस्वीरों और अंकों के प्रयोग से विचारों को केवल लिखकर समझाना। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर साठ का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों साठ का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी ए और सी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा, यानी ए ऑप्शन और सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। साथियों जितने भी इसमें आपके मैथ के क्वेश्चन पूछे गए थे यानी गणित के क्वेश्चन पूछे गए थे, सभी हमने कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।